ਤੇਰੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਉਹਨੇ ਦਿਲ ਧਰਿਆ, ਠੋਕਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਰੱਖਦੀ। ਹੁੱਡੀ ਪਾ ਕੇ।
ਸਾਡੇ ਪੁਸ਼ਪਾ ਦਾ ਰੋਬ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜਰਦਾ, ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਲਿਆਉਂ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿਣੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੁੜਤੇ ਮੈਂ ਪਾਉਣਾ ਸੂਟ ਤੈਨੂੰ ਪਾਉਣੇ ਪੈਣੇ ਨੇ, ਸਾਦਗੀ ਤੇ ਸੰਗ ਸਰਦਾਰਨੀ ਦੇ ਗਹਿਣੇ ਨੇ।
Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये मेकअप लुक और इस मेकअप लुक को मैंने क्रिएट किया है Focallure के सारे प्रोडक्ट्स को यूज करके। Focallure अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, ये एक इंस्टाग्राम स्टोर है। आपको इंस्टाग्राम स्टोर से ये सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। इनके Purchase Links मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जरूर देख लेना। जितने मैंने स्किन केयर प्रोडक्ट्स यूज किए वो Focallure के नहीं थे, क्योंकि ये मेकअप प्रोडक्ट्स ही मेनली Focallure वाले डील करते हैं। तो जितने भी मेकअप प्रोडक्ट्स हैं ये सब उन्होंने मुझे सेंड किए थे काफ़ी मंथ्स पहले। मैंने आप लोगों के साथ एक दो वीडियो भी शेयर कर चुकी हूँ। एक तो मैंने Focallure की मेन हॉल वीडियो शेयर की थी जब इन्होंने मुझे प्रोडक्ट सेंड किए थे, एंड फिर मैंने एक और वीडियो रिसेंटली एक शेयर की थी ना इस आई शेडो पैलेट पे, तो ये भी Focallure की है। Purchase Links आपको सारे प्रोडक्ट्स के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप जरूर चेकआउट कर लेना। स्किन केयर प्रोडक्ट्स वो मैंने यूज किए हैं purple dot com के, तो उसके भी Purchase Links मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। आज मैं आपको दिखाऊंगी तीन आ, तीन मेरे पास ना लिपस्टिक्स थी Focallure की, तो तीनों के मैं आपको लिप स्वैचेस भी साथ में दिखा दूंगी एंड तक। तो वीडियो अगर थोड़ी सी लंबी हो जाएगी तो प्लीज आप लोग अंडरस्टैंड करना, मैं एक वीडियो में बहुत कुछ you know आप कवर अप कर रही हूँ। एनीवेज, ये अगर आपको टॉप अच्छी लग रही है तो ये मैंने क्लब फैक्ट्री की टॉप है। नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ ये वीडियो आ जाएगी तो आपको पता लग जाएगा। और ये अगर आपको ये फ्लावर वाला, अगर आपको ये टियारा पसंद आ रहा है, जो भी आप इसको बोलते हो, तो ये भी डियर क्लब फैक्ट्री का है। तो नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को पता लग जाएगा। Let's begin. Purchase Links आप लोग देख ही लोगे, तो let's get started. And yup, सबसे जरूरी चीज, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, फ्रेंड्स फैमिली आप सबके साथ शेयर कर देना। आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं, तो प्लीज यार आप इतना तो सपोर्ट कर ही सकते हो ना, लाइक जरूर कर दिया करो, शेयर जरूर किया करो, ठीक है। Let's get started. सबसे पहले मैं अप्लाई करूंगी अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज। ये मेरे ब्राउन कलर के कॉन्टैक्ट लेंसेज हैं और लेंसेज कैसे आपने अप्लाई करना है इसके ऊपर डिटेल में वीडियो मैंने डाली हुई है, सर्च करोगे आप यूट्यूब पे तो आपको मिल जाएगी। फिर मैं अप्लाई करूंगी गुड वाइब्स का पोमेग्रेनेट टोनर, बहुत अच्छा वाला टोनर है, इसको मैं बहुत टाइम से यूज कर रही हूँ। आपकी स्किन को बिल्कुल ये हाइड्रेट कर देता है और जितने भी पोर्स होते हैं ना वो आपके मिनिमाइज हो जाते हैं। फिर मैं अप्लाई करूंगी गुड वाइब्स का फेशियल असेंस है, ये ग्रीन टी वाला।
आप थोड़े बहुत ड्रॉप्स लगाओ अपने हर एक ना फेस के पार्ट के ऊपर और इसको मसाज कर लो, या आपकी स्किन के अंदर अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाएगा, नेचुरल ग्लो प्रोवाइड करता है। फिर मैं अप्लाई करूंगी एल्प्स गुडनेस की ऑरेंज जेल। ये बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग जेल है, ट्रस्ट मी। अगर आप इसको अप्लाई करोगे ना आपको लगेगा जैसे आप आ, बहुत एक अच्छी क्वालिटी की जेल और एकदम वाटर कंटेंट वाली जेल को अप्लाई कर रहे हो। मसाज कर लूंगी इसके साथ मैं अपने पूरे फेस की। अब मैं अप्लाई करूंगी गुड वाइब्स का डे लोशन। लोशन मैं इसलिए अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि अभी तक मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स यूज किए थे वो सब ना वाटर बेस्ड प्रोडक्ट थे, तो मॉइस्चराइजेशन अपनी स्किन को करनी है मेकअप करने से पहले, तो इसलिए मैं ये अप्लाई कर रही हूँ। फिर मैं अप्लाई करूंगी वादी हर्बल्स के लिप बाम, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है। लिप बाम आप मेकअप करने से ना पहले ही अप्लाई कर लिया करो, ताकि आप एंड में जब लिपस्टिक लगाते हो तो आपके लिप्स एकदम सॉफ्ट रहें, प्लम्प रहें। फिर अप्लाई करूंगी मैं निविया का एलो हाइड्रेशन लोशन है ये। हैंड्स और मुझे मेरे आर्म्स ना बहुत ज़्यादा ड्राई लग रही थी, तो इसलिए मैं उसको अप्लाई कर रही हूँ। गर्मियों के लिए बहुत सही वाला लोशन है। तो चलो अब सबसे पहले मैं अप्लाई करूंगी Focallure का प्राइमर है ये। प्राइमर आपको पता है आपके पोर्स को मिनिमाइज करता है। ये ना सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है, पंप के साथ आपको आता है। बहुत अच्छा वाला मुझे ये वाला प्राइमर लगा, ब्लर आउट कर देता है बिल्कुल जितने भी पोर्स होते हैं उसको। अच्छी तरह से मैं इसकी मसाज करूंगी। जहां जहां पे मैंने अपना फाउंडेशन लगाना है वहां पे सब जगह पे मैं प्राइमर अप्लाई करूंगी। नेक पे भी आप थोड़ा सा प्राइमर लगाया करो, क्योंकि आपने नेक के ऊपर भी फाउंडेशन अप्लाई करना होता है। फिर मैं अप्लाई करूंगी Focallure का फाउंडेशन एंड मेरा शेड आप देख सकते हो जीरो फोर है। आप मुझे बताना कि आपको ये वाला फाउंडेशन का शेड मेरी स्किन के ऊपर कैसा लगा, क्योंकि मुझे तो यार ये ठीक लगा। पंप के साथ आता है तो बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है, बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होती है। मैं just dot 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 apply कर लूंगी। शेड आप मुझे ज़रूर बताना यार। कभी भी फाउंडेशन एक साथ मत लगाया करो, डॉट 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 करके लगाया करो। ये है पूना स्टोर का beauty blender, damp beauty blender है, अमेज़न से आपको मिल जाएगा। रही बात Focallure के फाउंडेशन की, तो ये ना डुई वाला फाउंडेशन है, मैट फाउंडेशन नहीं है। ऑयली स्किन वालों को बिल्कुल भी सूट नहीं करेगा। और गर्मियों के लिए आपको इतना ज़्यादा मतलब ठीक है, बट अगर आपने बहुत अच्छे से पाउडर सेटिंग कर ली है फिर भी गर्मियों के लिए तो नहीं, क्योंकि बहुत सारे मैट फाउंडेशंस भी आते हैं, आप उसको ट्राई कर सकते हो। ये आपको दूसरे मौसम के लिए ये वाला फाउंडेशन बहुत अच्छा है। कवरेज बहुत अच्छी है, शाइन आप देख सकते हो, क्योंकि ये डुई वाला फाउंडेशन है ना, तो बहुत अच्छी शाइन आ गई थी मेरे फेस पे। अब मैं अप्लाई करूंगी इनका कंसीलर, और कंसीलर में मेरा शेड है वन।
जहाँ जहाँ पे फेस की कंसीलिंग करनी होती है मैं वहां पे कंसीलिंग करूंगी, इसकी अंडर आईज पे and bridge of the nose, cupid's bow, chin पे, सेंटर ऑफ द फोरहेड और मैं चीक्स के साइड में भी करूंगी ताकि थोड़ी कॉन्टोरिंग हो जाए। ये बिल्कुल ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है, कवरेज तो देता ही देता है, साथ में आपके जितने डार्क सर्कल्स हैं उसको भी कवर कर देता है और ये ब्राइटन अप भी कर देता है। अभी आप देखना मेरी आईज एरिया और ये पूरा फेस ना जहां जहां पे मैंने हाईलाइट करना है ये वहां पे भी हाईलाइट कर देगा। कंसीलर भी इनका मैट फिनिश नहीं है, डुई फिनिश है। आप देख सकते हो मेरे आई एरिया कितना ज्यादा शाइन करने लग गया। अच्छी तरह से मैं इसको ब्लेंड कर लूंगी। अब मैं अप्लाई करूंगी इनका flawless setting powder, loose powder है ये, शेड नंबर टू है। इसमें और भी शेड्स आपको मिल जाएंगे तो आप चूज कर लेना। मैं इसी के जो स्पॉन्ज आता है ना, स्पॉन्ज की क्वालिटी बहुत अच्छी थी, उसके साथ मैंने ना थोड़ा ज्यादा ज्यादा मैं लूज पाउडर अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि बिल्कुल डुई फिनिश वाली दोनों चीजें मैंने अप्लाई की थी ना, तो मुझे था कहीं ये क्रीज ना कर जाए। एंड आप देख सकते हो कॉन्टोरिंग मेरी बिल्कुल इसी के साथ ही लगने लगी मेरे फेस की। अच्छी तरह से मैंने इसकी पाउडर सेटिंग करने के बाद ना थोड़ी देर छोड़ दूंगी मैं इसको ऐसे ही, एंड फिर मैं अपने ब्राउज को फिल करूंगी। आईब्रोज के लिए ये आईब्रो पेंसिल है, शेड नंबर थ्री है, ये ग्रे कलर है। तो आप मुझे ना इसका भी कलर बताना कि आपको अच्छा लगा मेरे आईब्रोज के ऊपर या नहीं। ये बहुत सही वाली पेंसिल है, एक तरफ आपको पतली सी वो पेंसिल मिल जाएगी, फिर आपको सेंटर में स्मजर मिल जाएगा। मैं आपको सारा भी यूज करके दिखाऊंगी। एंड में आपको ये स्पूली मिल जाएगी। सबसे पहले मैं स्पूली के साथ अपने आईब्रोज को कॉम कर लूंगी। कोई भी एक्स्ट्रा पाउडर है या फिर बाल मेरे इधर उधर है आईब्रोज के तो एक जगह पे टिक जाएंगे। एंड फिर ये जो एंगुलर सी eyebrow brush and eyebrow pencil है उसके साथ मैं अपने आईब्रोज को ड्रॉ करूंगी। बहुत ईजी था यार इसको ड्रॉ करना सच्ची में। एंड वर्टिकली इसको ड्रॉ करूंगी अपने फ्रंट वाले आईब्रोज को फिल करने के लिए। कलर आप मुझे बताना ये मेरे आईब्रोज के साथ जा रहा है या नहीं जा रहा है। उसके बाद मैं डियर इस सेंटर में ना एक स्मजर ब्रश था उसके साथ स्मज कर लूंगी ताकि ये बिल्कुल ना अच्छी तरह से फैल जाए और स्प्रेड हो जाए। फिर सेंड में एक बार फिर से मैं ना एंड में स्पूली इसको चलाऊंगी ताकि ये स्प्रेड हो जाए अच्छी तरह से इवनली। एंड ये है मेरे पास Focallure के ब्रशेस, उन्होंने मुझे ब्रशेस भी सेंड किए थे, टेन ब्रशेस का सेट था। सारे प्रोडक्ट्स मैंने खुद नहीं खरीदे थे, मुझे काफी टाइम पहले Focallure वालों ने खुद सेंड किया था। Focallure का इनका इंस्टाग्राम का स्टोर है, ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। ब्रशेस की क्वालिटी बहुत अच्छी है, लाइक ट्रस्ट मी बहुत अच्छी क्वालिटी है। पूरे फेस से मैं अपने पाउडर को हटा रही हूँ बड़े वाले फ्लफी ब्रश के साथ।
ये Focallure की आई शेडो पैलेट है, एंडलेस पॉसिबिलिटीज पैलेट। इसका डिटेल में वीडियो जा चुकी है, जरूर आप लोग चेकआउट कर लेना, लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। कलर्स आप देख सकते हो, बहुत सुंदर वाले आई शेडो पैलेट के कलर हैं। इसमें से मैं स्किन ऑरेंज सा कलर लूंगी, क्रीज बिल्डअप करूंगी। पहले मैं आउटर वी के ऊपर प्लेस करूंगी और क्रीज बिल्डअप करूंगी। फिर मैं ये बहुत रोज पिंक सा कलर है उसको मैं आउटर वी पे प्लेस करूंगी अपने एंड अच्छी तरह से स्मच करूंगी। साथ साथ में ना अपनी मैं क्रीज भी इसके साथ थोड़ी सी बिल्ड कर दूंगी। फिर अब मैं ये ग्रे कलर लूंगी क्योंकि मेरा मन था आज मैं थोड़ा सा ना ग्रे एंड पिंक का कॉम्बिनेशन करूं। आउटर वी के ऊपर जस्ट मैं ग्रे को अच्छी तरह से स्मज कर लूंगी। मैं ये जो मैंने ब्रश लिया ये मैंने दूसरा ब्रश लिया है क्योंकि Focallure में ना एक ही स्मजिंग ब्रश मुझे नजर आ रहा था। अच्छी तरह से जस्ट मैं ग्रे कलर को आउटर वी पे प्लेस कर लूंगी। एंड अब बारी आती है शिमर अप्लाई करने की, तो थ्री फोर्थ लिड के ऊपर मैं इसको अप्लाई करूंगी। फिंगर्स के साथ अप्लाई करूंगी, ज्यादा पिगमेंटेशन हो रही थी, ब्रश के साथ इतना पिगमेंटेड ये नहीं लग रहा था। ये Focallure वालों का ना ग्लिटर आईलाइनर है, शेड नंबर वन है ये। आप इसके आईलाइनर की टिप देखना कितनी सही वाली है। मैंने इसी के ऊपर ना हल्का सा मैं इसको प्लेस कर दूंगी क्योंकि शिमर लगाने के बाद इतना ज्यादा वो खिल नहीं रहा था। इसको जब मैं अप्लाई करूंगी ब्रश के साथ और फिंगर्स के साथ थोड़ा सा स्मच कर लूंगी तो बहुत ब्यूटीफुल सा ना स्पार्कली सी शाइन आ रही थी। फिर मैं अप्लाई करूंगी ये आईलाइनर, ये पेन आईलाइनर है, बहुत अच्छी इसकी टिप है, ब्लैकेस्ट ब्लैक है इसका कलर, देख सकते हो आप। एंड अब मैं अप्लाई करूंगी आईलाइनर। वन स्वाइप में ये अपना शेड दे रहा था और ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया इनका आईलाइनर, आप देख सकते हो। मैंने विंग ड्रॉ कर लिया एंड यप हमेशा की तरह आज फिर से मेरा विंग थोड़ा सा गलत लगा है, सॉरी यार, माफ कर देना। आपको पता अभी भी यार मैं मेकअप सीख रही हूँ। अब ओके, अब ये था Stay Quirky का kajal, lower water line upper water line पे मैंने इसको लगाया। एंड फिर मैं अप्लाई करूंगी ये पिंक कलर, ये रोज पिंक कलर अपनी लोअर लैश लाइन पे काजल को स्मज आउट करने के लिए। एंड ये ग्रे कलर लूंगी मैं ब्रश के ऊपर, लोअर वाटर लाइन को स्मज करूंगी अच्छी तरह से। एंड फिर मैं अप्लाई करूंगी मस्कारा। ये तो मैं रेगुलर वीडियोस में यूज कर रही हूँ अपना। ये आ, मैंने पहले ना ऊपर से नीचे की तरफ मस्कारा लगाया क्योंकि ना थोड़ा पाउडर का ना फॉल आउट हो गया था। उसके बाद फिर मैं नीचे से ऊपर की तरफ मस्कारा लगा रही हूँ, जो हमारे यूजुअल डायरेक्शन होते हैं मस्कारा लगाने की। तो आप देख लो ऊपर से लैशेस और नीचे से लैशेस दोनों तरफ से कवर्ड होगी। एंड अब मैं अपनी लोअर लैशेस के ऊपर भी मस्कारा अप्लाई करूंगी। बहुत अच्छा वाला इनका मस्कारा है, रेगुलर यूज कर रही हूँ वैसे तो मैं।
फेस की थोड़ी सी कॉन्टोरिंग करूंगी। मेरे पास इनकी फेस पैलेट नहीं थी, इन्होंने नहीं सेंड की थी, तो इसी में से जो चॉकलेट ब्राउन कलर उसके साथ हल्की हल्की कॉन्टोरिंग करूंगी, क्योंकि जब मैंने अपने फेस की ना कंसीलर के साथ अप्लाई किया तो ऑलरेडी थोड़ी सी कॉन्टोरिंग हो गई थी। ये इनका फ्लैट ब्रश है, I guess मैं गलत ब्रश यूज कर रही थी कॉन्टोरिंग के लिए, पता नहीं आप लोग बताना जरूर, बट ये मुझे कन्वीनियंट लगा, एकदम पतला सा आराम से हो रहा था ड्रॉ। नोज की भी मैंने कर ली एंड चिन की भी मैंने कॉन्टोरिंग कर ली इसी ब्राउन कलर के साथ। फोरहेड की कर ली एंड एक मैंने फ्लफी ब्रश लिया, उसके साथ मैं रोज पिंक कलर ले रही हूँ, ब्लश अप्लाई करूंगी। मैंने आपको बताया इन्होंने मुझे अपना ब्लश पैलेट नहीं सेंड की थी, तो मैं इसी के साथ अपना काम चला रही हूँ, बट ये कलर बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था, ब्लश का भी नेचुरल सा लग रहा था। अब मैंने एक और ब्रश लिया, ये इस कलर को मैंने अपने लिड के ऊपर अप्लाई किया था ना, उसी के साथ मैं अपने पूरे फेस की हाईलाइटिंग कर रही हूँ। मेरे पास कोई हाईलाइटर था नहीं इनका। पूरे फेस की हाईलाइटिंग करूंगी, चीक बोन की करूंगी, bridge of the nose, cupid's bow, chin पे। साथ साथ में ना ब्लेंड करते रहा करो ताकि वो हार्श ना नजर आए और ब्यूटीफुली ऐसे लगना चाहिए जैसे आपकी स्किन ग्लो कर रही है इंटरनली। छोटा सा ब्रश लूंगी मैं, जिसके साथ मैं अपने ब्राउ बोन की हाईलाइटिंग करूंगी और मैं अपने आईज की जो कॉर्नर होता है ना वहां पे भी हाईलाइटिंग करूंगी। हाईलाइटिंग जब भी आप करते हो उसके साथ बाद में ना फिंगर्स के साथ जरूर आप उसको स्मज कर लिया करो ताकि वो बहुत ज्यादा नेचुरल सी लुक नजर आए। मिलानी का मेकअप सेटिंग स्प्रे है तो उसको स्प्रे कर रही हूँ मैं अपने फेस के ऊपर एंड थोड़े से अपने मैं लिप्स को क्लीन करूंगी। और इन्होंने तीन तरह की लिपस्टिक भेजी है मुझे, तो लिपस्टिक भी अप्लाई करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं अपना थोड़ा सा हेयर स्टाइल कर लूं। बालों को हल्का हल्का मैंने ट्विस्ट कर लिया, फ्रंट से छोटे छोटे से फ्लिक्स बाहर निकाल लिए। एंड ये एक टियारा है, रोज वाला टियारा, फ्लावर्स वाला, क्लब फैक्ट्री से मंगवाया मैंने। क्लब फैक्ट्री हॉल आने वाला एक दो वीडियो के बाद, तो आप लोग जरूर देख लेना। इयररिंग्स हैं, इयररिंग्स मैंने अपने लोकल स्टोर से खरीदे थी, हंड्रेड रुपीज में I guess, rectangle shape के, तो मुझे इसके साथ बहुत अच्छी लग रही थी। एंड अब मैं अप्लाई करूंगी Focallure की लिपस्टिक। Focallure की लिपस्टिक ये है बुलेट शेप में, शेड नंबर सिक्सटीन था ये, ऑरेंज कलर है। इस मेकअप लुक के साथ वैसे तो जा नहीं रहा था ये बिल्कुल भी, बट मैंने जस्ट आपको दिखानी थी लगा के, क्योंकि मैं मेरे पास तीन लिपस्टिक थी, तो मुझे लगा चलो मैं इसी वीडियो में इंक्लूड कर दूं इनको, लिप स्वैचेस आपको दिखा दूं। सॉरी मैं लैशेज लगाना भूल गई थी, तो अब मैंने लैशेज भी अप्लाई कर ली हैं अपनी। एंड अगर मैं आपको लिपस्टिक के बारे में बताऊं तो इसका टेक्सचर बहुत सही है। अगर आप इसमें कोई और शेड ट्राई करना चाहते हो तो आप ट्राई कर सकते हो। ये वाला ऑरेंज शेड भी अच्छा है, तो आप अगर इसको लेना चाहते हो आप ये भी अप्लाई करना। बहुत ज्यादा चिपचिप नहीं कर रही थी इनकी लिपस्टिक। तो अब ये सेकंड लिपस्टिक है, ये है लिप क्रेयॉन, Focallure का लिप क्रेयॉन है ये। ये ब्राउन शेड था। जो भी शेड का नंबर होगा ना मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। ये मैट फिनिश देते हैं जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। आप देख सकते हो बिल्कुल मैटिफाई लुक लग रही है मेरे लिप्स की।
एंड फिर लास्ट मैं अप्लाई करूंगी Focallure की लिक्विड लिपस्टिक। ये शेड थोड़ा सा ना रोज पिंक सा शेड था, बहुत अच्छे वाली इनकी लिपस्टिक की क्वालिटी भी है, आप देख सकते हो। इस लुक के साथ मुझे ये वाली लिपस्टिक ज्यादा अच्छी लगी, बाकी आप लोग मुझे सजेस्ट जरूर करना। एंड आप देख सकते हो this is my final look. Hope आप लोगों को पसंद आए। मेरी तरफ से Focallure के प्रोडक्ट्स को जरूर एक बार ट्राई करो, आपको पक्का पसंद आएंगे।
ਤੇਰੇ ਲਈ ਆ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਆ ਯਾਰਾ, ਨਾ ਪਾਵੀਂ ਕਦੇ ਦੂਰੀਆਂ, ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਹਾਂ ਤੇਰਾ। ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਹਾਂ ਤੇਰਾ।
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust. Every